युवर साइड़ेस तो कंप्लीट और रिवाईव्स नोट्स यह पूरा कंप्लीट कर लो दूसरा शीट वन जो की बेसिक शीट थी लिमिट एग्जिस्स करती नहीं करती इस टाइप के कोश्चन से उसमें और शीट टू जो रेशनलाइजेशन और फेक्टराइजेशन पर शीट है वो दोनों कंप्लीट कर लो अभी बुक्लेट में से नहीं दूंगा होंवक बुक्लेट में से थोड़ा टाइम है बड़ा होंवक देने में ठीक तो यह दो चीज आपको आपकी साइट से कंप्लीट रखना है लिमि ठीक है तो नेक्स क्लास तक अपने पास टाइम है तो उसका एक फायदा यह हो जाएगा कि आपको सारे फॉर्मूले याद करने का टाइम भी मिल जाएगा और फिर हम उन फॉर्मूले पर बेस कोशिन भी कर पाएंगे सक्षि मैंने लास्ट क्लास में जो अपना वॉट्सप ग्रूप पर बेजा था तो है तो आपने रिकॉर्डिंग देखिए वा सक्षिए अगर आपने लास्ट क्लास थी अर्टेंड की थी तो रिकॉडिंग देखो और ग्रूप जोइन कर लो बैटा ग्रूप का लिंक कोई मुझे सेंड कर सकता है या मुझे ही सेंड करना पड़ाईगा हाँ मैं भेज दूँगा ग्रूप का लिंक आज की क्लास में बीच में ठीक है आपको रिमाइन बिगरवा दूँगा सबको आगे बढ़ेंगे हम लोग आज तो आए होप आप लोगों को समझ में आ गया हो कि हमको आपको क्या करना है अभी तक और उसके बाद आज का लेक्चर जो होगा वो अब आपको सीखना है चलो कुछ कोश्चन से जिनके पारे में बात कर लेते हैं अपन उसके बैसिस पर फिर जो तहरी हम कंक्लूट करेंगे जो इंपौर्टेंट इंफोर्मेशन कंक्लूट करेंगे उसके लिए बात करेंगा लिमिट एकस्टेंदिंग्स टूजीडो सबसे पहला कोशन है लिमिट एक्सेंडिंग स्टू जीरो वन बाइक्स स्कूर मैं को बताओ इसकी लिमिट क्या आईगी गोश्यार परोकाकिस मश्今 Lahir को आपको यादे तो मैंने यह वाला टॉपिक इस्टार्ट करने तरह में बना जिये Opportunary मिने लिएक में मैं फूइरे महत्य खजा अधर होद निंग करेंगे वह तो यह में नेक्त स्क्रास वाला जो पारट यह वाला जो पार्ट कर लिमिटम Central एक्स्टेंडिंग्स टू जीरो जीरो प्लस की वेल्यू क्या होगी देखू यहां पर आपको एक बेसिक इन्फोर्मेशन यह याद भी होनी चाहिए अपने पहले डिसकस्ट भी करी हुई है यहां पर इसको डिक्रीज कर रहे है यह वेल्यू जो है वो इंक्रीज होते जारी है तो जब मैं यहां पर आ जाऊंगा और यहां पर एक बहुत छोटी वेल्यू पूट कर दूँगा डेफिनेटली जीरो से बड़ी है बट बहुत छोटी वेल्यू तो दिस विल टेंस तो इंफिनिटी दिस इस दे लॉजिक ओफ इंफिनिटी करेक्ट तो अब इसमें लेचल निकालू या आरेचल निकालू दोनों निकालू एक सिस्क्वेर जो है वो डेफिनेटली इस अप्रोचिंग टू जीरो प्लस तो यह वेल्यू किसको अप्रोच करेगी लेचल और आरेचल दोनों साइट से किसको अप्रोच करेगी LHL निकालू या RHL निकालू दोनों case में ये किसको अप्रोच करेगी भाई infinity को अप्रोच करेगी correct है इसमें किसी को doubt तो नहीं है दोनों मैं plus infinity को अप्रोच करेगी very good अभी plus infinity को अप्रोच करेगी LHL और रहेचल तो मैं answer क्या लिखूंगा इसके लिमिट की वेल्यू जरा ये भी बता दो what should be my answer what is the value of this limit then in that case दोनों प्लस infinity आ रहा है मैंने बोला है आपको लेचल और रेचल बराबर होता है तो infinity तो इसमें हम लोग बलते हैं limit does not exist हम क्या बोलते हैं limit does not exist क्यों बोलते हैं उसके बारे मैं बात करूँगा मैं जब भी infinity आता है वेटा तो infinity कोई number नहीं होता है इंफिनिट एक feeling होती ही जो हमने इसको देख के रखी हुई है यहां से यहां पर जब जाते हैं तो इसलिए हम बोलते हैं कि जब infinity आएगा तो मैं बोलूँगा limit does not exist मुझे limit के लिए constant value चाहिएगी क्या चाहिएगी लिमिट के लिए एक constant value चाहिएगी जो कि LHL और RHL दोनों बराबर भी आएं और वो एक constant value भी आए इंफिनिटी नहीं चाहिए मुझे अगर इंफिनिटी आया तो मेरा limit does not exist अंसर आना चाहिए ठीक है नेक्स कोशन मैं करता हूं limit एक स्टेंडिंग्स टू जीरो वन बाए एक्स इसमें आप मुझे LHL और RHL बता दो भाई नेक्स कोशन रहेगा मेरा इसमें भी क्या आएगी आप थोड़ा सा इसको नोटिस करोगे यह प्लस इंफिनिटी आएगी और यह माइनस इंफिनिटी आएगी या मैं यह उसके पास यह आजाएगा माइनस पॉइंट 0 0 0 तो भाई आएगा तो इनफिनिटी नेकैटिव सांग के साथ आएगा व्यमेंट आएगा व Poppy s कि नेक्स्ट वाले कोश्चन का भी बता दो माई लोग को मैंने उल्टा लिग दिया राइट करेक्ट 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 मैंने उल्टा लिग दिया है न यह पाइनस यह प्लास अब देखों यहां पर एक चीज थोड़ा सा ध्यान रखना एक स्टेंडिंग्स टूवन है मैं क्या करता हूं एक नया वेरियेबल इंसर्ट करता हूं इसको स्टेंडिंग्स टूवन्ता लगता है तो एक स्टेंडिंग्स टूवन में क्या करता हूं तो मैं एक नया वेरियेबल ले लेता हूं जो कि मैं one plus t लिख देता हूं, x को one plus t लिख देता हूं, तो जब x one को 10 कर रहा है, तो t किसको 10 करنا चाहिए भाई लोग? zero को 10 करना चाहिए, तो यह है, तो t को क्या 10 करना पड़ेगा? 0 को 10 करना पड़ेगा, तो यह मैंने क्या किया है? substitute कर दिया है तो मैं ये जो कोश्चन में एक्स की जगे क्या पूट कर दूँगा टी प्लस वन पूट कर दूँगा एक्स माइनस वन की जगे क्या पूट कर दूँगा एक्स माइनस वन की जगे टी पूट कर दूँगा और लिमिट क्या पुट कर दूँगा लिमिट पुट कर दूँगा टेंडिंग्स टू जीरो यह तरीका मैंने बताया यहां ज़रूरी नहीं भी था बट आगे कहीं कोश्चन आएंगे जहां पर आपको ज़रूरत पढ़ेगी कि लिमिट जो देखे रखाया औरिजनल कोश्च कि मैंने different representation किया with the help of the substitution यह आपको समझना पड़ेगा कि X मैंने 1 प्लस T इसलिए पूट किया क्योंकि यह वन टेंडिंग्स था तो यह T जो है वो जीरो टेंडिंग्स आना ची हाँ के भी ले सकते हो आप कुछ भी ले सकते हो दूसरे कोश्चन में और कुछ ले लेंगे अपर वेरियेबल हर एक कोश्चन में मैंने X लिया अभी ता कि X की जगए आप कुछ भी वेरियेबल चूस करो हम function generally X में लेते हैं इसलिए हम लोगों को question भी X में आते हैं बाकि के सा जरूरी नहीं if you are using k here you can use k here क्योंकि function जो है वो के में है तो आपकी जो लिमिट में जो वेरियेबल की वेल्यू है वो भी आप के में यूज कर सकते हो तो उसमें कंफ्यूज मत हो कि नहीं यह वाला नहीं है विटाए यह तो मैंने substitute किया solve करने के लिए लेचल और रेचल लेके जब एच सब्स्टिचूट करता हूं तो वह हमारा एच होता है जो एच टिपिकल जो हम लेचल और रेचल वाला हमने निकाला था हो अभी तो हमने एक नया वेरियेबली आल टुगेदर सब्स्टिटूट किया है सिर्फ यह लिमिट को टेंडिंग्स टू जीरो बनाने के लिए चलो इसकी वेल्यू के आएगी भ आगट्य का इनईइन इंफिनिटी यह प्लस इंफिनिटी करेक्ट फाइनल अंद्धर की इतना ना ची लिमिट होगी है हुए दस नॉट गोगे एकुभी गिजिस्ट Group हम लास वाला बताद में सब्स्टिटूशन लास वाला करो आप जब तक मैं सब्स्टिटूशन एक बार और बता रहा हूं मैंने क्या किया सब्स्टिटूशन बहुत यूज करूंगा मैं तो don't worry about it अभी बस देख लो एक बार आप को feeling नहीं भी आईगी उचीज की तो माद में आईगी ठीक है मैंने क το यहां से MARK मेरे पास यहां से आया तो यह इसी लिए वन में लिया कि जब iX when content कर रहा हूं तो यह भी वन हो गया घेक को किए है तो अब लास वाले में भी अगर इफ यूओंट सब्स्तिच्टूट करके सॉल करो तो सब्सक्राइब कर लो में या पिर आपको डैरेक्ट सॉल करना था डारेक्ट सॉल करेब हर लाग है कि लेचल कितना रहा इस केस में जड़ा मुझे बताओ तो कि लेचल कितना रहा इस केस में कि नॉप्स प्लस इंफिनिटी आएगा बेटा और यह माइनस इंफिनिटी आएगा वैंसा क्यों आएगा तो भाई लोग जब मैं माइनस टू से बड़ा या छोटा शब्स्टिटीट करूगा या तो यह सब्स्टिट्यूट करूंगा या यह सब्स्टिट्यूट करूंगा या इसको मैं माइनस टू से छोटा कर देता हूं माइनस टू से बड़ा कर देता हूं अभी माइनस टू से प्लस इंफिनिट्व उपर भी नेगेदिव नीचे भी नेगेदिव आघए समझ में यह नेगेटिव यह भी नेगेटिव अब यह नेगेटिव क्यों आया दोस्त एक्स प्लस वन जो है वो उसकी वेल्यम माइनस वन के अराउं गूमेगी इसलिए और माइनस टू प्लस पर यह नेगेटिव यह आएगा और यह आएगा प्लस जीरो पॉइंट जीरो जीरो सम्थिंग सम्थ तो वेल्यू किसको टेंड करेगी माइनस इंफिनिटी को क्लियर तो थोड़ी सी चीज़ें छोटी-छोटी चीज़ें आपको याद रखनी और रॉल माइं कंटेंटिट लिमिट ड़स नॉट एग्जिस्ट बोलो बेटा तो अब आप कह रहे हैं कि एले ले ले में निमिट तू से ही थोड़ा माइनस तू से थोड़ा छोटा है तो फिर अब माइनस तू से छोटा है तो यह वाला पार्ट कितना होगा माइनस जीरो पॉँट जिरो सम्थिंग सम्थिंग होगा ज्याया है अपर वाला पार्ट क्याई होगा एक्स प्लैस बन करेक्क अभी वबी माइनस माइनस सोग conferर्गी तो वन नम घो ए तो ऑनलो से छोटा है माइन fulfillment आएगा बन अब देखो यहां पर एक और चीज में आपको बताता हूं मानलों आप यह नहीं कर रहे हूं आप इसको सब्स्टिटूशन से कर रहे हूं अनल है विष्णवी दोनों इंफिंटी पर है तो भी लिमिट डोस इंफिटी तो भी डाभी है अब देखों यहां पर अगर आप ठीक है सलो सर सब्स्टिट कर दो कहा में इस होड़ा समय को अच्छी की फिलिंग आ जाएगी तो मैं एक्स को क्या करता हूं बेटा माइनस टू प्लस के सब्स्टिटूट कर देता हूं मैंने नया वेरियेबल के ले लिया तो वें जब तो एक्स टेंडिंग्स टू माइनस टू होगी तो के टेंडिंग्स टू कितना हो जाएगा दोस्तों जीरो हो जाएगा और यहां पर मैं इसका इक्विलेंट बोल सकता हूं कि एक्स प्लस टू इक्वल टू कितना हो जाएगा के अगर x is equal to minus 2 plus k है तो x plus 2 equal to k है x tendings to minus 2 है तो k tendings to 0 है यह अभी हमने सीखा अब मैं अगर इसको पूरे को change करता हूँ तो x plus 1 की जगे मेरे पास आजाएगा minus 2 plus k plus 1 division में x plus 2 की जगे मैंने substitute कर दिया k तो overall मेरे पास आजाएगा minus 1 plus k upon k no it is easy to find out this values now relatively comparison to what we have done क्योंकि यह जब 00 आता है ना तो यह आपके लिए थोड़ा सा easy हो जाता है solve करना कि यह आपको minus 1 अब नजर आई रहा है यहां तो अब आपको पता है सब्सक्राइब करेंगे जब उसमें थोड़ा और जादा हमको सब्सक्राइब करने की ज़रूरत पढ़ जाएगे तो यहां पर कंटेंट लिखना चाहूंगा मैं होप आप नहीं सब कॉपी कर लिया काफी टाइम भी मिल गया है आपको आपको अब रिजल्ट इस लिमिट extendings to a f of x does not exist does not exist first both l1 l2 what l1 l2 exist finite but unequal यह तो आपको पता है भाई कि lhl और rhl l1 इस यहां पर lhl ले लेता हूं मैं और l2 में यहां पर rhl ले लेता हूं मैं कि भाई lhl और rhl दोनों finite है finite का focus करना यहां पर infinite value नहीं आ रही है finite value आ रही है some constant of particular constant आ रहा है बर्ट डिफ्रेंट आ रहा है दोनों cases then in that case limit does not exist यह हम lhl not equal to rhl already देख चुक है one of l1 और l2 is infinite infinite and other is finite यह भी अब आपको समझ में आना चाहिए भाई कि अगर एक infinite है और दूसरा finite है तो भी limit exist नहीं करनी इसमें तो करनी नहीं है क्योंकि दोनों बराबर नहीं है तो सवाल ही नहीं उठता करेंट one of l1 or l2 is undefined and other is finite undefined का मतलब आपको पता है कि कैसा expression नाया जो डिफाइन नहीं है अगेन यहां पर फोकस करना आप अंडिफाइन का मतलब यह नहीं है कि infinity आ रहे डिफाइन नहीं एक्सप्रेशन डिफाइन नहीं है लिमिट डिफाइन नहीं है that is the case infinity वाला केस अलग होता है infinity और undefined में डिफरेंस होता है करेक्ट अवर ओल आपको content यह यह भाई कि अगर मेरे पास l1 equal to l2 equal to some constant आ रहा है sorry l1 equal to l2 equal to some constant आ रहा है तो ही limit exist करेगी इसके अलावा कभी भी limit exist नहीं करेगी this must be a constant this must be constant this cannot be infinity that constant must not be infinity ठीक है उसी के result है वहीं लिखा हुआ है overall बस different languages में लिखा है कि आप confused नहीं कभी finite unequal आगा एक infinite आगया finite आगया एक define नहीं आए एक finite आगा तो इन सारे cases में limit जो है एट ड़स नाट एक्जिस्ट one of L1 and L2 is undefine का एक एक ग्जाम्पल ले लेंगे if you want झाल कि अटान से एक जाट आगया तो एक प्षार आगवी में के लिखा है झाल कि अधिक है के सब्सक्राइब ले लेहाई है कि इसमें लेच और आरेचल में से एक चीज डिफाइन नहीं होगी कि बिफ टंग और आरेचल में से एक चीज डिफाइन नहीं होगी ठीक है यह एक एक जामपल लिख लो इसमें अंडिफाइन आएगा अब क्या एक क्यूं आएगा यह अब आप थोड़ा सा पर दिक कर बीक कर दूँआ है झाल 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 चलो बढ़ेंगे आगे बटा राइट करेक्ट साक्षी डिनोमिनेटर इस जीरो आरे चल वो रीजन अब आपी ढूंडना के ऐसा क्यों हो रहा है I am moving forward मैंने कुछ questions आपको बताया थे उसमें एक information और मुझे आपको देनी है तो question आप लिख लो लिमिट एक्सिस टेंडिंग्स टू इंफिनिटी एक्स टेंडिंग्स टू इंफिनिटी पर मैंने आपको बताया था राइट एक दू questions हमने किये थे उसको थोड़ा और अच्छे से करके उसको finish कर लेते हैं हम लोग इसकी लिमिट बता देना भाई लोग मुझे लिमिट एक्सिस टेंडिंग्स टू इंफिनिटी पर और रिमिट बताइट वींट इंब्स हमने कि उसको फम्स राई देंटो न clock स से क्यूब झाल झाल ठीक है इस सारों तीरों कोशन करके देख लो बिटा क्या हा रहे हैं झाल झाल चलो पहला वाला तो आई गया होगा आप लोगों को हमने सीखा ही था कि भाई इसमें x square जो highest power रहती है उसको common लूँगा मैं x square numerator में से भी common x square denominator में से भी common ये बचेगा 3 ये बचेगा 2 by x ये बचेगा 1 by x square और denominator में बच जाएगा 2 plus 1 by x और फिर मैं बोलूँगा के ये दोनों x square तो cancel होगा and all this part, this part, this part and this part will become 0 तो value क्या आजाईगे आपके पास ? sorry 3 plus 0 plus 0 divided by 2 plus 0 which is equal to 3 by 2 this is the value of the limit इस case में कितनी आ रही है बचा ? इस case का अंसर निकाल लिया है क्या लोगों न है ? correct इस का अंसर 0 आएगा बात वही है आप यही करोगे कि आप highest power common ले लोगे numerator denominator में x cube highest power है ? 3 plus 2 by x plus 1 by x square divided by 2 plus 1 by x square क्योंकि x cube common लिया था ? I am left with 1 by x तो मेरे लिए जो 1 by x बचेगा न यह दिक्कत दे देगा ? तो numerator तो मेरे पास यही बचा तो overall finally यह तो 0 होना ही है यह भी 0 होना ही है यह भी 0 होना है और यह भी 0 हो जाएगा तो यह 3 by 2 का जो मतलब है वो कुछ नहीं बचेगा ? पस लिमिट की वेल्यू कितनी आएगी ? 0 थड़ वाले केस में थड़ वाले केस में आप बोलोगे infinity 10 करेगा ? कर्रेक्ट एक दम सही बोल रहे हो आप लोग infinity 10 करेगा यहां पर आपने x cube common लिया देखो यह थोड़ा सा केस अलग भी है मैंने पहले बोला कि infinity अगर टेंड करता है तो हम लोग बोलते हैं कि limit does not exist बस इसमें LHL RHL के फंडे नहीं आपने extending to infinity पर expression की बाते करने आपन तो इसको हम लोग infinity लिख देंगे यह 1 by x cube आ गया यहां पर आपके पास आ गया 2 plus 1 by x आ गया तो यह cancel हो जाएगा मेरे पास एक x बच जाएगा तो overall मेरे पास कितना बच जाएगा प्लस infinity पर टेंड करें वो लाश वाला कहां पर जाएगा बेटा लाश वाला किस पर जाएगा माइनस infinity पर जाएगा correct यह आएगा यह cancel हो जाएगा यह कुछ ऐसा बचेगा एक्स इंटू कि सम्थिंग नेगेटिव माइनस थ्री बाइटो अना यह गलत लिख रहा हूं मैं इसा लिखना नहीं चाहिए मुझा मैं था मैं ठीकली गलत लिख रहा हूं मैं क्यों लिख रहा हूं अभी आपको आइडिया नहीं है इसलिए बट अब आपको मैं गलत नहीं लिखूंगा मैं सही लिखूंगा तो मैं अभी आपको समझ में आना चाहिए कि माइनस इन्फिनिटी क्यों हो गाबम सब्सक्राइब दिसविल टेंश टू झीरो तो ओले तू माइनस में बच जाएगा इक सिन्फिनिटी यहतो आता सवाए माइन लिए यहाँ पर थोड़ा सा अब आप यह समझ लो देखो अगर आपको confusion है एक step लिख लो समझ में आ जाएगा आपको यहाँ पर आप यह लिख लो कि भाई यह एक्स तो बिचारा बज गया टी 2 बाइक स्क्योर हो गया प्लास वन बाइक्स क्यूंड हो गया कर्यक्त यह फंक्शन सन वोगी हुए यहँ हम्विघ्स 1 बाइक्स sqbayere हो गया हो गया प्लस बैडे स्ट सीनिट यह पार आजयएगा यह भी जी यह पास आ जायगा और यह क्योंकि लास्ट वाला कोशन से में सिर्फ एक कोईफिशेंट प्लस टू के जगे माइनस टू डाल दिया है लास्ट कोशन में भी वही किया है बटा दोनों कोशन से में सिर्फ यहां पे जो प्लस था उसको यहां पे माइनस कर दिया गया है तो यह माइनस टू बज गया है यह सारे पार्ट 0 हो गया है तो यह माइनस 3 वाइट और यह एकस के कारण इंफिनिटी बचा एक एकस बचा होगा था तो तो इसके आपको बहुत सारे मिलेंगे करने को यह को सलब्राओं में अभी निकराओंगा क्यों कि आज मुझे फॉर्मॉलेज बताने जियुक्षosis मिलेंगे कि- 하기 को constant experience कराना है तो क्या वह ediyorum कोश्वप मिन नहीं जांगा मैं अभी आज-चलो आफ बसे लिख लिया हो अपने अगे बढ़ते हैं, overall conclusion क्या निकला आया, overall conclusion मेरे लिए इस case में ये निकला, कि अगर मेरे पास limit, चलो थोड़ा सा देखलो, एक मिनिट देखलो, फिर में overall conclusion लिख देता हूँ, चलो, तो limit extending to infinity, अगर मेरे पास question आया, और वो question में कुछ इस type से मेरे पास powers आई, जिसे अभी था, उपर भी polynomial आ गया, भाही लोग, नीचे भी polynomial टाइप से कुछ आ गया, और उपर जो high s power है, वो x की power m कर दी, वो नीचे जो है, वो x की power n कर दी, दोनों में difference है, power में m और n है, तो definitely अब आपको ये समझ में आया होगा, कि last question जब मैं कर रहा था, उपर वाले और नीचे वाले की power सेम है, जो highest degree है, वो सेम है, मेरे पास एक constant answer आया है, उपर वाले और नीचे वाले की degree में difference आया है, जैसे इस question और इस question में आया है, तो मेरे पास answer कुछ अलग आया है, तो जब उपर वाले की डिग्री नीचे वाले डिग्री से छोटी है ध्यान देना उपर वाले की डिग्री भाई इसकी डिग्री नीचे वाले डिग्री से छोटी है अंसर जीरो आ रहा है अगर उपर वाले की डिग्री नीचे वाले डिग्री से बढ़ी है अंसर प्लस इंफि तो किया सीन आएगा एगा मुझे श्रेंश आंशा सत्तों विखलेभे और हो। तो आपने बोला था सर हाइस कोईफिशन ले लो नीचे वाले का भी हाइस कोईफिशन ले लो अंसर आ जाए देखो यह रटना नहीं है यह मैं बता रहा हूं कि आप यह ऐसे एक्सप्रेशन देखके किसी बुक में डर मत जाना क्या चल रही दुनिया मैंने आपको पहले भी बुक में और जब आप क्लास अटेंड करोगे थोड़ा सा डिफरेंस में करूंगा तो हमारी अप्रोच इसी होनी चाहिए कि हमसे सेवन्टी परसेंट या सिक्स्टी परसेंट इस चांसे रहे हैं कि हमको जहीं का कोश्ण हो जाए उस चेप्टर में से जो आए 100 परसेंट त तो इसको रटना मत आपके दिमाग में इसलिए मैं एक्जांपल करने के बाद में आपको फॉर्मूले बताता हूं एम इस लेज देन एन के लिए क्या ऐगा सेकंड वाले के लिए एट लिस्ट टेन अंसर चाहिए मुझे प्राइट इस पे तो जीरो यहाना वाई इसमें कोई डाउट नहीं है कुन सा केस से के यह जब यह उपर वाले की पावर नीचे वाले से कम हो, तो कुछ इस टाइब का बच जाएगा ना, यह एक्स नीचे बच गया, तो अब इसको 0 बना देगा, यहाँ पर numerator में एक्स बचेगा, इस और इस case में, तो या दो chances बनेगा, कि भाई या तो plus infinity को ले लो, या minus infinity को ले लो, इसमें दो case बनेगे, इसमें पर डिपेंड करेगा भाई, तो मैं बोलूँगा किया सर, आप ऐसा करो, am और bn, अगर दोनों का multiplication 0 से बढ़ा है, तो plus infinity ले लो, और am into bn, दोनों का multiplication 0 से छोटा है, तो minus infinity ले लो, दुनिया समझ में आनी चीए, क्या चल रही है, भाई, am into bn, अगर greater than 0 है, मतलब दोनों य नेगेटिव हो, infinity पर अप्रोच कर जाएगा, और दोनों अगर opposite sign क्या है, तो माइनस infinity पर अप्रोच करेगा, वही है, जो हमने लिखा पहले, बस उसको एक, थोड़े से अच्छे तरीके से हम लोगों ने लिख लिया है, नोट डाउन कर लो, इसको पूरे को, इसको लिख लो, फटा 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 इसको लिख लो, फटा फटा फटा, यह देखलो, प्रिविएस पेज जो बोल रहा था, X की पावर N के कोईफिशेंट है दोस्त, किसके कोईफिशेंट है, इसके कोईफिशेंट है, इसके A और B N, यह दोनों highest degree के कोईफिशेंट से A म और B N, उनस दोनों पे depend करेगा न, answer क्या आएगा, बटा, लास व्हाला question अपने इसलिए किया कि देखो, यहाँ पे दोनों एक 3 था और एक 2 था तो देखो अंसर में कितना impact डाला उनने, यहाँ पे 3 by 2 आ गया, इसमें उसने impact नहीं डाला, बट यहाँ पे उसने impact डाला क्योंकि दोनों positive थे, देखो दोनों positive थे तो plus infinity आया, एक positive और एक negative था तो minus infinity आया, मैंने भी वही लिखा हुआ हुआ है, कि अगर यह दोनों के same sign है, तो plus infinity और दोनों के opposite साइं है, तो minus infinity, इसको अगर आप you want me to write it in a different way, मैं इसको लिख देता हूं यहाँ पे, aim, bn, both, same sign, aim, bn, different signs, वो मैंने theoretically नहीं लिखा है, मैंने mathematical language में लिख दिया हूँ, ठीक है, बोल बेटा राइल, सर, सर, आपने बोला कि M numerator में power है, तो सर, पहले वाले example में तो M, अब previous page हो सकते हो, उसमें तो 2 छोटा है, 3 से, तो फिर आपने, कोईफिशेंट है, कोईफिशेंट है, पावर तो X square है और यहाँ भी X square है न, M और N दोनों बराबर है, अच्छा तो आपको, यह M है और यह BN है, हमारे example में, इसलिए क्योंकि अब आपको रठना पड़ेगा, थोड़ा सा याद रखनी पड़ेगी चीज़े, हम कुछ expansion करते हैं, हमको कुछ expansion होता है, जो maths में याद होने चाहिए, कुछ trigonometric जैसे sin x हो गया, इनके expansion होती है, इनके एक series आती है, वो series हमको याद रखनी है, वो आपको limit में भी use होगी और आगे भी use आईगी, एक example बताऊंगा आपको, क्या होता है, कि पहले के scientists ने क्या किया था, जैसे sin x से, साइन एक्स की feeling है आपको, साइन एक्स क्या होता, आपने define किया भाई, पूरी trigonometry पर ले, बट साइन एक्स की जो value है, x के term में भी उन लोगोंने निकाल के रखी हुई है, ठीक है, sin x का expansion जो है, वो x के term में उन्होंने निकाल के रखा है, ट्रिग्नोमेट्री जो है, उसका expansion एक algebra के term में निकाल के रखा हुआ है, वो किसकी help से क्या हुआ है, तो एक theorem होती है, जिसको बोलते हैं, मेकलोरेन theorem या और दूसरे scientist के नाम भी आते हैं कभी-कभी, तो वो जो theorem होती है, वो हमको बताती है, कि sin x का expansion अगर algebra में करना है, तो हम किस तरीके से करेंगे, ध्यान देना, ध्यान देना, वापिस से repeat कर रहा हूँ, मैं क्या बोल रहा हूँ, क्या लिखने वाला हूँ, क्या होता है, कि जैसे कि sin x आपने लिखा, तो sin x एक trigonometric term होती है, एक trigonometric expression होता है, वो जब भी आप x में term लिखते हो, जैसे x square प्लस 2x प्लस 1 लिखते हो, तो ये एक algebraic expression होता है, उस theorem ने क्या किया है, उस theorem ने ये किया है, कि ये जो trigonometry है, उसको उन्होंने algebraic के term में represent कर दिया है, ठीक है, उसको हम लोग बोलते है expansion, ठीक है, सिर्फ trigonometric को नहीं किया है, उन्होंने logarithmic series भी बना दिये, उन्होंने exponential series भी बना दिये है, तो उन्होंने क्या किया है, जिसे आपने log देखाया, log 1 प्लस x, log अपने आप में एक function होता है, ठीक है, अभी log अपने आप में एक function होता है, बट उसको उन्होंने x के term में लिख दिया है, ठीक है, उसको हम लोग बोलेंगे उसका expansion जो आपको याद किया हुआ होना चाहिए, उसका जो basic concept है, वो में लिख रहा हूँ, कि कभी भी कोई fx एक function है, उसका expansion अगर आपको लिखना है, Maclaurin theorem बोलते हैं उसको, x into f' of 0, differentiation मतलब भारी लेवल पर calculus यूज हुआ है, तो अभी आपको उसमें जाने की ज़रूरत नहीं है, हमको इतना matter भी नहीं कर रहा है, as far as your j preparation is concerned, मैं उसको expansion लिख देता हूँ, ताकि अगर आपको कहीं जरूरत पढ़े, तो आप उसको याद रख पाऊँ, इसे आप चलते जाना, मैं आपको एक example बताता हूँ, ताकि आपको clarity आजाए, जैसे कि sin x के बारे में बात कर लेते हूँ, एक example लिख देता हूँ, well your preparation is concerned, आपको ये नहीं भी याद होगा, बस expansion याद होगे तो चल जाएगा, fx is equal to sin x है, अगर इसका expansion मुझे करना है, तो f of 0 मेरे पास कितना होता है, f dash x आपको पता है, sin x का differentiation cos x होता है दोस्तों, तो f dash of 0 अगर आप निकालोगे तो कितना होगा जरा बता हूँ, f double dash x भी आप निकाल पाओगे, f double dash x कितना हैगा, f triple dash भी आप निकाल पाओगे मतलब differentiation आप निकाल सकते हो infinity तक, ये सारी values आएगे, तो इसमें f double dash of 0 निकालो कितना हैगा, f triple dash of 0 निकालो कितना आएगा, और इससे निकालते जाओ, infinite तक आपको एक स्रीज मिल जाएगे, f dash 0 आएगा इधर 1, f dash double dash 0 आएगा 0, क्योंकि sin की value 0 होती है, cos की value minus 1, ऐसे आपके पास plus 1, plus 1, minus 1 alternate चलेंगे इस case, अब मैंको अगर expansion लिखना है, sin x का, तो मैं लिखूंगा, f 0 कितना हो गया, 0, plus x कितना हो गया, f dash of 0 कितना हो गया, 1, x square कितना हो गया, x square तो भाई, x square और मेरे पास यह 0, plus x cube by, इससे आप करते जाओगे तो finally जो आपके पास बच्चे का, वो x minus x cube by 3 factorial, प्लस x की पावर 5 by 5 factorial and so on, इस टाइप का नेचर आपको अल्टरनेट पॉजेटिव नेगेटिव सांग तेल infinite तक जाता होगा मिलेगा, and this is the series of sin x which you need to remember, remember, ऐसे ही मैं आपको 18 series दूँगा, जो आपको याद रखनी पड़े तो वही मैंने बोला था, कि आज की class में मैं आपको कुछ-कुछ formula बताऊंगा जो आपको याद रखने पड़ेंगे, जो limit को निकालने में आपकी भूत help कर देंगे, नोट करो इसको this chapter पर चलेंगे बोल बेटा आपने राइट एंड साइड पेज में क्या लिखा है मैंने बस यह लिखा हुआ यहां पर आपको नोट करने की जरूद निया रफी है वह सिर्फ समझाया है आपको कि सिरीज का मतलब क्या है कि भाई जैसे साइन एक्स की टर्म में लिख दिया राइट इस इस वाट इस वाट सब्सक्राइब करोगे तो माइनस साइग और कॉस का माइनस होता है तो यह प्लस सब्सक्राइब और उसके बाद आपने सिंपली वह इसको सब्सक्राइट कर दिया इसके अंदर साथ तो ठीक है से थैंकिंट है हां बेटा सफीशिंट मैं बिल्कुल भी एक्ष्टा चीज इसलिए आपको अभी नहीं पढ़ा रहा हूं कि मुझे यह फंडा क्लियर करना है कि सबसे पहले आप 60-70 परसेंट कोश्चन आप कर पाऊं दिस इस माई में इम प्रियोरिटी मुझे सिखाना में बड़ी बड़ी बाते बोल दूँ और फिर वह बातें आप नहीं कर पाऊं नहीं समझ पाऊं नहीं सॉल कर पाऊं तो कोई मतलब नहीं होता है चीजों का पाट इटा इसले बाऊं तॉट बैक यह इए उन्हां इन श्कुरी इंड झाय था वितन यह उुट नाएच पाऊं आपाइट लिए विताओ नालेच विदाओ नौलेच विताओ नौलेच वी कन आप्लड नौलेच वी जिन्हां दूंट भी इस मार्ली वी चुट्ट हैं लग्याइब दॉटा में यि ये यह वही मैंने बोला ना एक्स पांशन में आर इंडी मत करो पाइब टू पर हम डिफाइन नहीं करते हैं दिस ऐंप से एक्स नियर तू नियर अप्रोचिंग टू जीरो की बातें होती है इस expansion में जब एक छोटा होता है जब की बातें होती है तो don't go into it इस पर question कैसे आएंगे इस पर questions आएंगे वेटा आपन करेंगे वही तो है कि मैं आज आपको लिखा रहा हूं सारे अब मैं एक रिजल्ट लिख रहा हूं वह रिजल्ट अब आपको पता होना ची कि वन प्लस एक्स की पावर इन का expansion आपको याद होना ची कि आपको याद होगा यह आपने बाइनोमियल थेरम में पढ़ा होगा बहुत अच्छे से बाइनोमियल थेरम फोर एनी इंडेक्स एन कुछ भी और डिजन मैटर लगा देना यह बट आपको यह भी पता होता है कि इसमें जो एक्स जो होता है तो वह छोटा होना ची तो यह सारे expansion अब लिख लो और रट लो कि यह आपने देखा है बाइनोमियल थेरम फोर एनी इंडेक्स याद है आपको इस बाइनोमियल थेरम फोर एनी इंडेक्स यह भी आप इदर से निकाल सकते हो अब इससे कुछ लिखाऊं विताउट कोशनिंग वो चीजें आपको याद रखनी है मिटा कि की पावर एक्स 1 प्लस को एक्स डिवाइड़ आ वन फेक्टोर्यल प्लस एक्स स्कूर डिवाइड़ बाई टू फ्यक्टोरियल अ प्लस X क्यूब डिवाइड़ बाइ थ्री फ्रैक्टोरियल लिए एकी पावर माइनस एक्सका एक्सपांशन भी याद होना चाहिए बहुत इजी है मेरे साथ चलना थोड़ा सा मिस मत करना ठीक है प्रीवियस पेससे पर आओंगा, बट पहले जो उस उस पर फोकस कर Decal एकी पावर एक्सूर एकी पावर माइनस एक्सका एक्सका एक्सपांशन सेम है है डिफरेंस सिर्फ क्या है दोस्तूं माइनस एक्स की जगे एक्स-कмы कर देना एक्स की जगे किसको सब्स्टिटूट कर देना माइनस एक्स को सब्स्टिटूट कर देना अल्टरनेट नेगेटिव साइंग दिखेंगे आपको यह इसा इंफाइनाइट तक जाएगा एकी पावर एक्स पहले इतना तक लिखो एक बार में रिपीट करूँगा क्या लिखा है उसके बाद आगे वाला लिखूँगा हाँ एक्सपांशन वाला मत याद करो यही चीज है याद कर लो यह जो मैं अब लिख रहा हूं वह चीज याद रख लो आपका काम हो जाएगा पहले इतना कॉपी कर लो फिर एक दो चीज में समझाऊंगा उसके बाद फिर आगे बढ़ूँगा इम गिविविंग यूँ आ से मिनिट टू कॉपी दिस फोर एक्सपांशन एसे विए उट लर्न एराउंड टेन एक्सपांशन रेक्टिस से आप जाएंगे कोई ठेंशन नहीं इसलिए मैं आपको शिरू में पढ़ा रहा हूं चलो तो आएहो आपने कर लिए होगा पहले जो एक्सपांशन इत बायनोमियल थहरम फोर एटेक्स एनी इंडेक्स पोर रेशनल इंडेक्स के डुमा एक्सपुनेंट ऑर एक्सपांशन ने का रिलेशन है का है यूं रिप्लेस expert X बाय- comment यह गित्गा से उती होटी है कि अगर यह दो रिजल्ट के पास के पास लोगे आ जाता है, ठीक है, तो overall क्या है, e की पावर x का expansion है, सिर्फ x की जगे x into lna लिखा हुआ है, बस यह मैं बत्ताना चाहरा हूँ, आपको आप थोड़ा सा नोटिस करना, यह expansion और यह expansion सेम है, यह expansion और यह expansion सेम है, सिर्फ x को आपने किस से replace कर दिया है, x into lna से replace कर दिया ह x into lna से replace कर दिया है, इसलिए मैंने आप पर focus कहा था, इसको आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, e की power x अगर आपको यादे तो आपको यादे और आपको यादे, बट थोड़ा सा manipulation कैसे करना है, वो आपको idea होना चाहिए, ठीक है, देखो again मैं repeat कर रहा हूँ कि complexity तो अफ तो मिलनी है, महनत करनी, जितना easy हम उसको बना सकें, उतने बनाने की कोशिश जरूर करेंगा, चलो तो e की power x मतलब exponent के expansion हमने देख ली, अब हम आते हैं logarithmic expansions पे, तो हमारे पास आएगा log of 1 plus x का expansion, log of 1 plus x का expansion होता है, x, minus x square by 2, plus x cube by 3, minus x की power 4 by 4 and so on, और similar basis पे log of, log मतलि लिखो, यहाँ पे base e लिख दो हमना, base e मतलब ln का expansion है, बेटाए, log base e का expansion, यहाँ पे आपको x की जगे, minus x substitute कर लो, तो यह दूनों expansion भी सेम है, सिर्फ x की जगे, minus x substitute किया हुआ है, तो इसमें totally में सम्में negative साहीं आ जाएगी, इसमें alternate positive negative साहीं आ जाएगी, और अगेन यहाँ पे जो replacement है, इसमें से इसमें, x को आपने किस से substitute किया है, minus x से substitute किया है, और इन दोनों में condition भी में लिख रहा हूँ, कि x जो है, वो 1 और minus 1 के बीच में होनी चाहिए, यह आपको पता, यह भी note कलना आप, अपने आप में जो constant है, वो constant भी में लिखते जा रहा हूँ, यह आपको याद रखनी है, यह सारी चीज़ें याद करनी हो, next class के पहले याद भी होना चीए, यहाँ पर मैं यह बना देता हूँ, कि this is the condition, confuse नहीं हूँ, x is lying between minus 1 to plus 1, हाँ सब का derivation कर देना, sin x की तरह, चलो भाई, आगे बड़े, I hope आपने लेख लिया हूँ, हाँ, that condition is for both, for this as well as for this, this condition, x is lying between minus 1 to plus 1, यह याद रखना है आपको, यह रटना है आपको, यह जो चीज़ें लिख रहा हूँ, यह रटना है आपको, मैंने आपको पहले भी बोला, इसलिए मैं इसको अभी बता रहा हूँ, थाकि next class तक आपको यह सारी चीज़ें, याद हो जाएं तो हमारे लिए आगे की चीज़ें easy हो जाएं मैटा, साइन एक्स का expansion आप लिखी चुके हो, कॉस एक्स का आपको लिखना पड़ेगा, टेन एक्स भी आपको लिखना पड़ेगा, यह होगे trigonometric expansion प्रिविएस पेज लिख लो भाई, साइन एक्स का expansion हम लोग लिख चुके हैं अल्रड़ी, एक्स माइनस एक्स क्यूब बाई थ्री फेक्टोरियल प्लस एक्स की पावर 5 बाय 5 फेक्टोरियल, alternate positive negative sign के साथ odd terms, odd power साथ ही जाएंगे, कॉस एक्स में even power sign गी, alternate positive negative के साथ, 10X में थोड़ा साब को याद रखना पड़ेगा, 10X थोड़ा उल्टा जाएगा, इसमें फेक्टोरियल नहीं आएगा यह चीज है यह चीज आपको थोड़ी सी और अच्छे से याद रखने मतलब रटा हुआ सारा होना चीए शिरू के तीन टर्म से याद होनी चाहिए आपको मुक भाके यह दो हुआ मुद्र देखने मुद्र आपको याद होने चाहिए इन वर्स आपको पता ही है अपने पड़ा नहीं पड़ा अन्हों ह्युआओ इन की बट इन को याद होना प्रटा। एक्स प्लस फोर्थ टमिस टू बाई फिफ्टीन बेटा थर्ड टमिस टू बाई फिफ्टीन फोर्थ टम मुझे भी नहीं याद है नहीं जरूरत पढ़ेगी बेटा जरूरत पढ़ेगी बेटा जरूरत पढ़ेगी बेटा इन दो फॉर्थ एक्स्पांशन दो फॉर्थ टम इस वन स्कूर थी स्कूर फाइफ स्कूर का मुल्टिप्लिकेशन डिवाइड बाइ सेवन फेक्टोरियल अधिल इसको कॉफे करो दो और एक्स्पांशन बाक्कि उनको भी लिख देता हूं कॉस इन्वर्स की जरूरत नहीं पड़ती बेटा कॉस इन्वर्स जिसने पूछा वेरी गुड बट क्या होता है एक प्रॉपर्टी होती है कॉस इन्वर्स में क्या होता है के साइन इन्वर्स एक्स प्लस कॉस इन्वर्स एक्स जो होता है वो हमेशा पाइब लुक्त के बराबर होता है तो जब भी आपको कॉस इन्वर्स एक्स की जरूरत पड़ने वाली है आप उसको सिंपल सा पाई बाई टू माइनस साइन इन्वर्स एक्स लिखने वाले है ठीक है रियान हाई टेस टू बाई फिफ्टीन बेटर हाई वेट कर रहा हूं आप कॉपी कर लो फिर अपन बच्चे हुए दो एक्स्पांशन भी लिखेंगे है और फिर दो तीन फॉर्मूले हैं वो मैं आपको लिखा दूँगा लिमिट से रिलेटेड है हाँ यह व्याद रख लेना अच्छा रहेगा याद हो जाएंगे ज्याद नहीं है शिरू में आपको टफ लगेगा एक दो बार प्रिक्टिस करोगे तो याद हो जाएंगे दो एक्सपांशन हो रहे हैं एक ये वाला एक्सपांशन है जो कि ए ओफ हाँ फसी ऑगे टो मैंसी ऱ न आए वेगया थशे अधिवा तो मिनस सीन ईयुन with no restrictions, there is no restriction with with this झाल झाल देखों यहाँ पे यह दो फॉर्मॉले लिख रहा हूं बड़ दोनों फॉर्मॉले कहीं ना कहीं प्रीवियस फॉर्मॉले से डराइव होते हैं तो थोड़ा सा याद नहीं भी रहेगा तो आपको मैं बता देता हूं कैसे लिखना है ए रेस्टू दपावर नहीं हो इसको लिख सकता हूं e की पावर से ये बैतर से मैं अब भी लिखा था तो यह यह इस मेंने का अब हो गया अब expansion वाइं है एक्सपांशन वही है जो e की पावर x का एक्सपांशन है e की पावर x के एक्सपांशन से हो जाएगा देखो x की जगे बस उन्होंने क्या पूट करके रखा हुआ है x into ln x पूट करके रखा हुआ है तो this is how we can convert it यह दूसरे वाले का होगे इसके लिए बता देता हूँ में 1 प्लस x जो है इसको भी आप यह exponent वाली property जो है भूत helpful रहने वाली आगे भी आपको e की पावर ln of 1 प्लस x the whole की पावर 1 by x लिख सकता हूँ correct 4th term is 11 by 24 यहां पर 4th term कुछ नहीं है यह 11 by 24 तक ही याद रखो आप हो जाएगा आपका e बाहर multiplication में है यह बाहर multiplication में है इसी का derivation में करा रहा हूँ कि भाई e की पावर में लिखोगे आप तो यह लिख सकते हो फिर लॉक की पावर बोलेगा कि आप यह लिखले ना इसका एक्सपांशन आप छोड़ दो थोड़ा सा इसमें एक थोड़ा सा कॉंप्लिक्सिटी आईगी तो आप थोड़ा सा और कंफ्यूज अब बस उसका एक्सपांशन याद रख लो उपर वाले यह वाले गां संद्सपांशन घंटाँ फिरेशच्य व्लावर ख शिदा कि और डर बूंड दो कि व लंड पावरिश कि चलो लिख लिए हो गया बैटा सबका कुछ फॉर्मूले कराूंगा आज की क्लास में मेंली आपके फॉर्मूले कंप्लीट हो जाएंगे फिर तीन चार पांच फॉर्मूले बचेंगे बस फिर बस हमको लिमेट-लिमिट के कोश्चन ही बचेंगे में लिए तो फिर दीरे- दीरे करके दो तीन क्लास में हम कम्प्लीट कर लें कि लिख लिए यह वाला सब नहीं कि दो फॉर्मूले होते हैं तीन फॉर्मूले होते हैं जो आप याद रख लेना मिलिएं एक कउ पाव्रक्स विख लिए एक संदिक स्देरिम और लिम एक स्देट एक आप निएगओ कुई आप यह व लिमें ईक स्दिक slips inclusive कि अब यह formula आप मुझे इन तीनों का answer निखालके बताऊगे और आपको use करना है expansions, क्या use करना है आपको expansions use करना है जो अभी आपनने पड़ा है, इन formula को प्रूफ बहुत तरीके से क्या जा सकता है, differentiation के help से, expansion के help से, और भी दूसरे तरीके से, but what I want you guys is to solve it with the help of the expansion ताकि आपको application भी समझ में आए कि expansion हम किस तरीके से apply कर रहे हैं जब मैं पूछूंगा जब आपको answer देना है कुछपी आपको प्ष गर्णत कर देक फृड़ नए कर दो आपको जगना है कि योयो दो कर दो दो किवो और दो कि आपको दो आपको चर्णत कर दो मैं ब व्लाừng दो एन stimulants एक व्लुभ्वापて यह इवाला बाहर गव दिस आनोट देश्पंशन दिस अंसर आगया पहले वाले का बताओ एकी पावर एकस माइनस वन डिवाइड़ेड बाए एकस का अंसर बताओ क्या आएगा करेक्ट राजदिप शीन या जड़े जा बोल दूँँ है राइट आपका अंसर करेक्ट है पहला वाला करेक्स का एकस्पांशन आपको पता है एकी पावर एकस का एकस्पांशन लिख लो सबसे पहले और उसके बाद उसमें माइनस वन कर दो चलो एकी पावर एकस का एकस्पांशन हो गया आपके पास वन प्लस एकस डिवाइड़ बाइट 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 इसमें अगर आप जीरो पुट करोगे ना तो आपके पास जीरो बाइजिरो का फॉर्मेट आजाएगा आपके पास कुछा फॉर्मेट आजाएगा जीरो बाइजिरो का इंडिटर्मिनेट फॉर्मेट आएगा अगर आप एक जीरो पुट कर दोगे क्यों एक पावर जीरो की वेल्ली होती ओना इस मां घुल नीच भी जीरो whole divided by x आपको देके रखा हुआ है भाई नहीं राहिल सही था आपका पहले plus 1 is the answer इसका answer plus 1 है जिसका आगया है वो आगे बढ़ सकता है अब यहाँ पर क्या करोगे आप थोड़ा सा धिहान देना यह 1 और यह minus 1 cancel हो जाएगा now you are left with how much 1 by x जो यह denominator वाला x है वो और यहाँ बचेगा x by 1 factorial plus x square by 2 factorial plus x cube by 3 factorial till infinite तक और भाई 1 by x को जगर divide भी करोगे तो आपके पास बचेगा 1 by 1 factorial plus x by 2 factorial plus x square by 3 factorial और x equal to 0 पूट करोगे तो क्या मिलेगा यह भी 0 हो जाएगा यह भी 0 हो जाएगा और यह सारे वाले 0 हो जाएगे सिर्फ यह बच जाएगा तो यह 1 आपके पास बच किया करेक्ट है next वाले का अंसर निकाल के बताओ a की पावर x minus l n है a की पावर x minus 1 by x यह भी 0 हो जाएगे घट जाएगे एापके पावर x करेक्ट एक पर एक्स का एक्सपांशन आपको यहाँ दे नहीं answer is only LNN वो लाच वाले का भी अंसर फटा अफट बता दो एकी पावर एक्स का एकस्पांशन एकी पावर एकस माइनस वन अपन में एकस का एकस्पांशन मेरे पास आ जाएगा एकी पावर एकस कितना होगा 1 plus x into lna by 1 factorial plus x square into lna by 2 factorial minus 1 by x तो सबसे पहले तो यह 1 1 cancel होगा, फिर यह x divide हो जाएगा तो हमारे पास बच जाएगा लna by 1 factorial plus x into lna का square by 2 factorial and so on, जब x 0 put करोगे तो इस सारे पार्ट 0 हो जाएगा, सिर्फ यह बच जाएगा, lna बच जाएगा, लास वाले का भी बता दो, फटा-फट अंसर गया आएगा डारेक सब्स्टिटूशन में सब में 0 by 0 आएगा बचा, तीनों में 0 by 0 का format है यह थर्ड अंसर कितना आ रहा है, करेक्ट आ गए मेरे पास जितने required थे मेरे पास हुआ यह फॉर्मूलेस है बेटा, यह फॉर्मूलेस क्यों है, उनके बारे में बात करेंगे, इन पर हम question भी solve करेंगे चलो अब थोड़ा सा टाइम बचा है तो ट्रिग्नोमेट्री वाले फॉर्मूले भी कर लेते हैं हम लोग, इसको note कर लो नहीं तो चलो छोड़ो, ट्रिग्नोमेट्री वाले अपन एक्स टाइम पर ही करेंगे, तो almost as far as formulas are concern या जो चीज़ें आपको याद रखनी है ट्रिग्नोमेट्री के यह तो expansion हमने याद रखें फॉर्मूले याद नहीं कियें दिस आर्द लिमिट का formulas, दोस आर्द एक्सपांशन इक्सपांशन भी अपनी जगे यूज आएंगे, हमने expansion को help करके limit के formula निकाले एक formula बजगया जो अभी याद आया बट अपन अच्छा यहाँ पर लिख लो उसको x की पावर n माइनस a की पावर n यह formula आप लिख लो यहाँ पर, expansion से नहीं होगा यह, बट यहाँ पर मैं लिखा दे रहा हूँ आपको यह भी याद रख लेना याद रखने के लिए इसलिए मैंने यहाँ पर लिख दिया यह expansion से नहीं हो रहा है formula न यह factorization से होता है यह differentiation से होता है अधर फॉर्मूले से यह सारे formula जो इत लिमिट के लिए formula questions में help आएंगे limit के लिमिट के लिए इस आल अट फॉर्मूलास इंपोर्टेंट फॉर्मूलास अस फार इस चेप्टर इस कंद्दशन वेरी इंपोर्टेंट फॉर्मूले इस सारे कुन सा तनवी बोल रहें लास्ट वाला यह 1 प्लस एक्स वाला यह वाला यह वाला 1 प्लस एक्स वाला 1 प्लस एक्स वाला एक्सपांशन यूस कर ले बेटा हाँ that's all from today's class जिसको कुछ दाउट है वो पूश सकता है एल एन ओफ 1 प्लस एक्स का एक्सपांशन या देते को एक्स माइनस एक्स स्क्वार बाई 2 प्लस एक्स क्यूब बाई 3 माइनस एक्स की पावर 4 बाई 4 और टिवाइडड बाई x वाट यू एक्स विल लेफ्ट विट एल एल न ओफ 1 प्लस एक्स वाई एक्स में क्या बच्छेगा तरे पास अब this is equal to 1 minus x by 2 plus x square by 3 अब पूट कर दे x equal to 0, you will get 1, ठीक है WhatsApp group link, just a second भाई लोग रूख जाना जिन जिनको WhatsApp group link चाहिए मैं जस्ट वेटे मिनिट मैं open कर रहा हूं मैं link copy करके भाई क्लासिज आवर यू कन लिव नौ इस्टुरेंट जो आप कोशन शीट के सोलुशन्स आं नोट अवेलेबल बेटा हां वो साक्षी अपन देखेंगे मतलब थोड़ा टाइम होने तो पहले लिमिट देख लेते मेनेज कर लेतें देन उसको केसे करना हैं हम लोग करेंगे करेंगे just wait a minute I will send you the link better यह री लिंक बेटा लिंक भेज़ दिया है मैंने हाँ लेक्चरी जब रुप